अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग करेंगे बच्चों एक्सरसाइज 3B का question number 12, find the products. Page number 49 पे क्वेश्चन नंबर 12 है और ये बहुत ही आसान है क्वेश्चन। आपको सिर्फ टेबल्स आने चाहिए तो कभी भी आपके लिए मल्टीप्लिकेशन ऑफ फ्रैक्शन मुश्किल नहीं होगी। हमें उन्होंने ये फ्रैक्शन दी हुई हैं, टू फ्रैक्शंस, इनको कैसे मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया हुआ है कि जब हमने फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करना होता है तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होता है, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है। So 1 multiply by 2 and 9 multiply by 3, 2 ones are 2, 9 threes are 27. This is the answer. इसी तरह 1 multiply by 7, 5 multiply by 8. So 7 ones are 7, 5 eights are 40. Simple. Next, 1 multiply by 5, 8 multiply by 6. So 5 ones are 5, 8 six are 48. Very simple. ठीक है, तो इसी तरह आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर 12 के A B C D E F parts अपनी नोट कॉपी के ऊपर इसी तरह सॉल्व करने हैं। And question number 13, again question number 13 भी ऐसे ही हमने करना है कि फ्रैक्शंस को मल्टीप्लाई करना है। न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगा। 4 ones are 4, 12 sevens are 84. So this is the answer. इसी तरह आपने इसके जो सारे पार्ट्स हैं वो अपनी नोट कॉपी के ऊपर आपने ये सारे question number 12 and question number 13 note down करने हैं। Thank you.